हेलो दोस्तों, Rana Classes में आपका स्वागत है। तो जिसका इंतज़ार था वो फल ख़त्म हो गया। आप लोग अपना रिजल्ट मिला सकते हैं, Website पर आ गया है। जल्द से जल्द है जो कि सारे लोग Website पर मिला ले। और जिनका रिजल्ट हुआ है उनके लिए मेरे तरफ से हार्दिक बधाई, क्योंकि वो इतने कट ऑफ जाने के बाद भी सफलता पाए। जिनका नहीं हुआ है उनके लिए सबसे अगला मौका है ESI enforcement sub inspector का। तो आप निराश ना हो, क्योंकि आपको मार्च में है जो कि इसकी परीक्षा पर होने की पूरी संभावना है। तो इसका बदला है जो कि आप ईएसआई में, हालांकि सीट काफ़ी कम है, लेकिन आप इसका निकाल सकते हैं। ऐसा नहीं कि अगला मौका आपको जल्द ही है। तो जो लोग सेलेक्ट हुए हैं उन लोगों से कहना है कि आप है जो कि सबसे पहले है जो कि रोल नंबर है जो कि फटाफट है जो कि मिला लें। और आप देख रहे हैं कि सीरियली वाई है जो कि एक सौ इक्यावन पेज पर है। कितना है? एक सौ इक्यावन पेज पर है। और आप इसको Website से डाउनलोड करके है जो कि जल्द से जल्द देख सकते हैं, या सीरियली वाई में भी देख सकते हैं, क्योंकि थोड़ा समय लगेगा। कट ऑफ तो बताया है कि 132.2 जनरल का गया है और कट ऑफ हाई गया है। तो निश्चित रूप से आप लोग फटाफट मिला लें और जल्द है जो कि जो लोग सेलेक्ट हुए हैं कृपया कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखें, क्योंकि आप है जो कि बिहार दारोगा मेंस का है जो कि मैं सेट है जो कि थोड़ी देर में आपको मॉक टेस्ट टू आएगा और जल्द ही उसको देखें। और जो जो लोग नहीं पास किए वो E S I enforcement sub inspector दोनों के लिए रहेगा, सौ प्रश्न रहेंगे, पूरी तरह बिहार दारोगा मेंस पैटर्न और ई एस आई पैटर्न के आधार पर रहेगा। तो आप इसको ज़रूर देखें। और बड़ी खबर यह है कि आपकी रिजल्ट आ गई, काफ़ी इंतज़ार करना पड़ा, क्योंकि लगभग बारह बजे से ही खबर घूम रही है कि कट ऑफ है जो कि आ गया है। और उसके बाद लगभग है जो कि दस घंटे छात्रों के लिए काफ़ी बेचैनी रहे। हालांकि बी पी एस एस सी को इस तरह से नहीं करना चाहिए, छात्रों को जिस तरह से रात भर परेशान रहे और अब जाकर है जो कि उनका रिजल्ट है जो कि आया है। और जो लोग को रिजल्ट हुआ है उनके तरफ से फिर से हार्दिक बधाई, और जो लोग को नहीं हुआ है वो कृपया निराश ना हो। और ईएसआई का जो सेट चल रहा है उसको आप में उसमें भाग ले और निराशा को दूर करें जितना आप। और क्योंकि तैयारी है जो कि बाद से नहीं, क्योंकि अभी से करनी है। जिनका रिजल्ट आ गया, जिनका नहीं आया उनके, क्योंकि आपको निराश होने के लिए समय ज़्यादा बर्बाद नहीं करना है। और कट ऑफ ठीक है तो हाई गया, उसका कारण है होम सेंटर, फिर कुछ लीक की भी बातें थी। तो निश्चित रूप से कट ऑफ है जो कि साठ से ज़्यादा तो नहीं जाना चाहिए, लेकिन एक सौ छियासठ गया है। और इसी तरह आपको अनएक्सपेक्टेड कट ऑफ है जो कि आपको बिहार दारोगा मेंस में भी आएंगे और आने वाली ईएसआई और बिहार सीजीएल जो आने वाली है फरवरी तक, तो उसमें भी आपको इसी तरह अनएक्सपेक्टेड कट ऑफ गया भी था। तो आपको तैयारी है जो कि कहीं भी लचर नहीं करनी है, आप बिल्कुल लापरवाही नहीं बरत सकते, क्योंकि यहाँ कंपटीशन लाखों में है। क्योंकि आपको पाँच लाख पचासी हज़ार में पचास हज़ार लोग, मतलब लगभग है जो कि आपको पाँच लाख लोगों को पछाड़ना है। और मेंस तो मेंस में है कि आपको सब पढ़े लिखे हैं और तेज़ तरार रहेंगे, तो उसमें से आपको फिर सिलेक्शन लेना है, तो निश्चित रूप से टफ होगा। और इसके लिए जो कि आप, तो बड़ी खबर यह है कि आपको रिजल्ट आ गया और मुझे अच्छा लगा कि आप लोगों ने मुझ पर कल मुझे नहीं डाला था, विश्वास किया। बहुत सारे लोग कह रहे हैं कि कट ऑफ मैंने एक सौ, मैंने कभी बावन बताया था, सुनने में जो आया था मैंने बताया था, एक सौ बीस भी सुनने में आ रहा था उस समय। तो क्योंकि ये कट ऑफ है जो कि जानबूझकर नहीं बताती, वो आसपास के लोग ही अपने अनुमान पर बताते हैं वहाँ के। और कट ऑफ है जो कि बिल्कुल ही जनरली आउट नहीं होता, कभी कभार ही कभी पता चल जाता है। तो आप लोग बहुत कम कट ऑफ बता रहे हैं, बहुत कम, क्योंकि इस तरह का अनुमान है जो कि पहले भी कभी नहीं लगाया गया था, क्योंकि 120 से ज़्यादा तो कोई नहीं लगा रहा था। तो निश्चित रूप से है जो कि आपको निराश नहीं होना है और प्रैक्टिस सेट में है जो कि कंटिन्यू भाग लें और अपना है जो कि आज से ही तैयारी शुरू कर दें। इसीलिए मैंने है जो कि प्रैक्टिस सेट टू लाया। कल तो की बात कल होगी, लेकिन आज की बात आज होगी। तो इसी के साथ धन्यवाद।